आज की क्लास में हम बात करेंगे श्रट क्लोज करना कंपणी को और थर्ड ऑप्षिन में आपको बताया जा रहा हूं सेलेक्ट कंपणी जोगी कंपणी डिटेल्स का ऑप्षिन है तो सबसे पहले मैंने यहां पर आपको फर्स्ट क्लास में बताया था मरमेश ट्रेडरेस नांकी company बनाना आज मैं आपको बतारा को बढ्ंत के सकीया सता ही या चैकले के बाद आपको जाना है यहां के नहीं है मैं पास एक में ग्रहूसरे नांकी कमपनी है तो simply मैं रमिश्ट्रेटस नवगी कंपनी को select किया हूँ और इसके बाद यहां से मैं एंटर करूंगा जाएगी बंद कैसे है कि कैसे होगें हमें कैसे पता दोगा कि यहां पर स्टेटस आपको खाली दिखाई दे रहा है कंपनी का आप बताए है कि अगर कंपनी ओपन नहीं दे रही है या वह टेंपररी बंदह की और हम आज बात करेंगे फर्ड ऑप्षिन पे जो की रहेगा select company नाम का option तो select company option पर आप जाएंगे जिससे आप multiple company को choose कर सकते हैं तो जैसे मेरे पास यहाँ पर दो company आपके पास लिटा सपोर्स आपके पास 100 company या 150 company तो simply आप यहाँ पर search करके भी company को ढूण सकते हैं जैसे करेंगे जैसे यहाँ पर click करेंगे तो यहाँ पर आप नाम search करेंगे तो automatically company आपके सामने आ जाएगी और आपको यह नहीं के load करना यह company को यहाँ पर enter करेंगे तो company open हो जाएगी दोबारा में status पर दिखाई देने लगी है मतलब company load हो चुकी है चिक Maintenant कि उसके बाद जैसेकी मैंने आपको बता आता यह तीन option आपको बताने हो आपको बताने वाला हो तो next topic using security controls तो आज हम बात करने वाले है security controls पर तो जैसेके आशे मैंने आप से कहाँ ता कि इस्में 2 तरह के security controls होते हैं और हम दोनों security controls पर काम करने वाले हैं तो simply आज मैं आपको security control बताने वाला हूँ तो इसमें दो तरह की security control होते हैं तो जैसे हम जब company बनाते हैं तो company को secure करना भी बहुत जरूरी होता कि आपके में company बना रहा हूं रवी ट्रेडर्स नामकी और मैं यहाँ पर इसको गैज्सागी ढ़्रेडरहा भी छोड़ दे रहां स्कायाप कर दे हो मैं यहांपर company country ले ले रहा हूं इंडिया स्टेट ले रहा हूं मर्द बिदेश और यहां पर यह डेटल भी छोड़ देया उसके बाद फाइनेशल यह एक चार दोजार उनेस यहां पर दो सेक्यूरिटी कट्रोल में से पहला सेक्यूरिटी कट्रोल आपके सामने आएगा जो की रहेगा यह टे ली बाइल पासवड इस ड्म ज़ारी कि यहां पर आपको एक पासवड देना है kे तो मैं यहां पर पासवड दे दे रहूँ वान-टो-टो-ट्री-वार-फाइप आपको जो password देना आप दे सकते हैं एंटर करेंगे यह दूबारा पुछेगा repeat password में 12345 आपको same वही password देना है ठीक है और जैसे कि मैंने आपको बता रहा था यहाँ पर एक और security control हो था तो यह दूसरा security control है पहला लग एक बार में हम एक ही security control का यूज कर सकते हैं जैसे ही आप दूसरे security control को enable करेंगे पहला वाला disable हो जाएगा चीक है तो एक time पर आप एक security control का use कर सकते हैं तो मैं first security control का use करके बता रहा हूँ जैसे ही मैं यहाँ पर company को enter करूँगा एक्सेप्ट तो company बन जाएगी लेकिन साथ ही साथ मुझसे एक password मांगा जाएगा तो password जैसे में दूँगा company open हो जाएगी जैसे मैंने password लिखा और इंटर कर लो तो company यहाँ पर हमें status पर दिखाई जा रही है अभी ट्रेडर्स ना की company और नो वाउचर एंट्री चीक है यदि मैं इसको बंद करता हूँ company को बंद कर देता हूँ और इसमें दुबारा open करूँगा तो यह दुबारा मुझसे password मागएगा तो मैंने यहाँ इसको बंद कर दिया मैं गया select company में सिलेक company में जाने के बाद मैंने यहाँ पर अब इसकी कुछ खासियत में आपको बताने वाला हूँ कि जो first security control को अगर आप लगाते हो तो उसके फायदे क्या है उसके plus points का तो यहाँ पर पहला point आपको plus यह मिलेगा कि आपकी company का जो नाम है वो हाइट कर दिया जाएगा तो बात यह आती कि हम पैचाने के कैसे तो पैचाने के कैसे जब हम company को बनाते हैं तब हर company को एक different number दिया जाता है तो यह number आप use करेंगे company को पैचानने के लिए क्योंकि आप आपको जो first security control दिया गया है वो आपकी company के information को हाइट कर देता है जैसा कि मैंने इससे पहले भी एक company बनाई हुई थी उनकी information जैसी है वह इसी दिखाई दे रही है नाम भी दिखाई दे रहा है लेकिन यहाँ पर company का नाम नहीं दिखाई दे रहा है और जबकि रभी या आपके और कोई open करता है और वो से खुलने की कोशिश करता है या फिर वो अगर security उसको पता भी है password पता भी है तो सबसे पहला उसका preference होगा कि वो name से ढूंडे और याती वो name से ढूंडता है उसको नाम ही नहीं मिलेगा तो company उसके सामने होगी तब भी वो नहीं खुल सब्सक्राइब करते हैं तब आपको नाम नहीं दिखाई देगा तो याद रखिएगा जब अगर आप पर security control देते हैं तो आपको number देना जरूरी है इसके बाद दूसरा security control कहुंसा है तो मैं दूसरा security control बताने जा रहा हूं तो यहाँ पर मैं एक नहीं company का यूज़ करने वाला हूं तो यहाँ पर मैंने एक नहीं company यूज़ करी कोपाल ट्रीडस करके और यहाँ पर country रहे हैं इंडिया स्टेट रहेगा मद्यक्देश और यहाँ पर financial year 14 2019 14 2019 और यहाँ पर मैं second security control देना वाला हूं तो मैं first वाले को छोड़ दे रहा हूं और second वाले को yes कर रहा हूं यहाँ पर आपसे दो चीज़े पुछे लिए इसकी खासिए आपको यहीं देखने को मिल जाएगी पहला name of administrator दूसरा password तो यहाँ पर administrator का मतलब जैसे कि आप वैसे यहाँ पर आपको यूजर नेम और password देना है जिस नाम से वो company खुले तो मैंने यहाँ पर एक नाम लिखती है कित नाम से पासवर्ट देती है 12345 और repeat password आपको यहाँ पर भी देखने को मिलेगा तो मैं यहाँ पर repeat password कर दे रहा हूं और उसके बाद enter करूंगा और जैस security control में नहीं थी लेकिन इस security control में है name of username तो यहाँ पर आपने जो अंकित नाम से पासवर्ट दिया था यूजर नेम दिया था वो यहाँ पर देंगे और यहाँ पर देंगे आप पासवर्ट और company आपके दुबारा open हो जाएंगी चीक है पर मैं इसको बंद करके आपको दु देखने को मिल जाएगे तो यह हमें यहाँ पर गोपाल नापकी company मिल रही है और उसकी information hide नहीं की गई है मैंने जैसा आपको गला जोगी इसके advantage है या जोगी प्लस point आपको वहीं देखने को मिल जाएंगे यहाँ पर आपको कुछ नहीं देखने को मिलेगा और जैसा कि पर से दिया दुबारा company open हो जाएगी तो आज की class में हम security control के बारे में बात करने वाले थे security control में आपको बताई दिये और याद रखिएगा टैली में keyboard keys का use किया जाता है जादा तर use होने वाली keys है escape button, enter button, up key, down key, arrow keys होती है जी जो आपको keyboard में आराम से मिल जाएगी क्योंकि टैली को operate करने के लिए हम use करते हैं keyboard का आपने टैली operators को देखा होगा वो keyboard का use करते हैं operate करने के लिए आज की class में हम बात करेंगे shut, shut करनी, close करना company को कर दो